चांद को अर्ग देने का सही समय रात्री आठ वजे के बाद का महुरत बताया गया है विद्वानों के माध्यम से तो आपका ये ब्रत जब चांद का दर्शन हो जाए तभी आप इस ब्रत को पूरा करिएगा अच्छा करवा चौध का मतलब है करवा एक मिट्टी के बरतन का नाम होता है और उसमें चलनी मैं दिया रखकर इस तरी आपने पती का मुँ देखते हैं क्या ये बास सही है तो चलनी पर ही दिया रखकर मुँ क्यों देखा जाता है मेरी माँ सुपड़े पर दिया रखके मुँ क्यों नहीं या अन्य किसी और चीज पर अब आप कहेंगे कि उसमें 20 से आर पार देखने की विवस्था होती तो विवस्था तो आर पार देखने की और भी साधन से हो सकती थी चलनी से ही अपने पती का चेहरा क्यों देखा जाता है और एक बात ध्यान से देखिएगा चलनी का जो मुँ होता है वो पतनी की तरफ होता है क्यों कि इस तरफ दिया रखा जाता है वो चलनी की जो पीठ होती है वो पती की तरफ होती है उससे ही वो पती का चहरा देखती है क्यों ऐसा है कभी सोचा है इसके पिछे का आध्यात में कारण क्या हो सकता चलनी का गुण क्या है चलनी का गुण है कि वो कच्रे को बचा कर रख लेती है अच्छाई को आगे की तरफ फेक देती है तो पतनी का प्रैम देखिए पती के परती कितना है कि पतनी उस चलनी के मूँ की तरफ खड़ी होती है और मानो ये कहती है कि यदि हमारे और आपके जीवन में कोई बुराई है तो वो बुराई मेरी तरफ रह जाए और अच्छाई आपकी तरफ चली जाए ये पतनी का प्रेम है जो चलनी के इस कार्य से एक इस्त्री अपने पती को ये कहना चाहती है कि मैं आपके जीवन की इस रिस्ते की हर बुराई मैं अपनी तरफ लेती हूँ और आपकी तरफ के वल खुशियां हो अच्छाई हो पतनी जो होती है न वो पती की खुशी में ही अपने आपको खुश महसूस करती है पती का दुख ही उसका दुख. पतनी का अपना कोई सुख नहीं, कोई दुख नहीं. ये समरपन का त्योहार हैं करवाचौथ और हर इस्त्री के सम्मान को हम पुरुश लोगों का धर्म हैं कि हम इस्त्री का सम्मान करें, इस्त्री जात का सम्मान करें चाहे वो मा के रूप में हो, बेहन के रूप में हो, बेटी के रूप में हो या पत्नी के रूप में हो पतनी का भी सम्मान बहुत करना चाहिए और करवाचोथ की आप सब को बहुत बहुत सुभकामनाए आप सब के जीवन में पती पतनी के रिष्टे जब अच्छे होते हैं न जब पती पतनी सुख में जीवन व्यतीत करते हैं तो उनके जीवन में जब सुख होता है, तब ही मन भगवान में भी लगता है, सत्संग में भी लगता है, आने जाने में भी लगता, पती बतनी में यदि जंजट बनी रहे तो मन कहीं नहीं लगता, इसलिए पती बतनी का रिष्टा मधुर होना चाहिए, इसलिए पतनी से प् पुरसी दाजी की पतनी ने अपने पती को परमात्मा के तरफ मोड़ दिया आपका पती यदि आप से प्रेम करता है तो आप अपनी तरफ से उसे भगवान के तरफ मोड़ने का प्रयास करो ये पतनी का धर्म है जो पती को पतन से बचाए वो पतनी होती है इसलिए पतनी का धर्म हैं कि आप अपनी ग्रहस्ती में रहकर प्रैम पुरुवक। सास्त्र कहते हैं कि पति बृता नारी जिसके मांग में सिंदूर हाँच में चूड़ी गले में मंगल सूत्र पति बृता नारी आप किसी सुभकार के लिए जा रहे हो और आपको पति बृता नारी का दर्सन हो जाए तो आपका कार सिद्ध होता है केवल नारी के दर्सन से पति बृता नारी सुभसूचक होती है सुहागन इस्त्री सुभसूचक होती है और हम तो भगवान से प्रार्थना करते हैं आप सब ये गाती हो के मैया जब तक जीऊं मैं सुहागन रहूं मुझे को इतना तुबर दान दे ओ मैया जब तक जीऊं ओ भगवन जब तक जीऊं मैं सुहागन रहूं मुझको इतना उबलता देगा भगवान से यही प्रार्चना है कि आप जब तक जीएं आप सदा सुहागन रहें कर्मा चौच के इस ब्रत में भगवान आपको सदा सुहागन रखें और सदा आपके सुहाग की रख्षा करें यही आप सब के लिए बंगल का उन्मा